हेलो वाइज वेलकम बैक टो माइ चैनल अप लोग सब कैसे हो ओकी सव आज नम लग बिनाने वाला है में डियाइवाइस की सव डियाइवाइस बीडिफुल टिकॉरिटिव स्केल बनाने के लिए हमें कुछ मट्रियल्स चाहिए तो चलिए मट्रियल्स आप लोग प्रफर कर यह है मेरे पास अलफ एक्सल के वाटर कलर मारकर जो मैं डिकॉरिशन के लिए यूज करूंगी यहां पर मेरे पास सीजर ब्लैक पन यह फेवी कॉल फिर कुछ मार्किंग के लिए मट्रियल्स है यह एक हमें बोर्ड कर जो मार्कर आता है ब्लैक मार्कर वह चाहिए ब्लैक क यह हमें इक स्प्रिंकल चाहिए यह स्टार वाले स्प्रिंकल्स है इसको मैं डिकॉरिशन में यूज कर सकते हूं और लास सीन जो है वह लो करल पी पर चाहिए इसमें इनको वाइट लिया और यह पेंक लिए है तो हम लोग अभी स्टार्ट करेंगे येस हम अभी स्टार्ट करेंगे बनाने का तो यहां पर पहले मैं एक प्लास्टिक कवर ले लिए है आप इसे गर पे भी बना सकते हो इसलिए प्लास्टिक से सो यह प्लास्टिक कवर के बराबर हमें एक वाइट कलर की स्ट्रिप कट कर लेनी है सो मैं इसके बराबर के एक स्ट्रिप कट कर लूँगी सो यह वाइट पेपर कर मैंने यह वाले स्ट्रिप मार्ग कर लिया अब मैं इसको कट कर दूँगी सो अच्रेशिया हम इसको कट कर देते हैं embarrass me a aい strip कट कर ली है बिसको में exactly एक हाफ मेंटने तो मेंटने स्कूल हाफ में फोलग कर देते हूं एक जैटली हाफ में फोलड करो येस तो ये जो स्ट्रिप है हाफ फोल्ड करने के बाद कुछ इस तरह लगते हैं येस ये हमारी हाफ में स्ट्रिप फोल्ड हो चुक है ये फोल्ड थी इसलिए हमने इसको अब हाफ में कर लिया है अब इसके ऊपर मतलब जो ये हाफ है कौनसे भी एक साइट पर आप लोगों को स्केल मार्क कर लें लाइक ये जो हमारे पास यसे नॉर्मल स्केल्स है इसके यहाँ पर जो 1-1 cm का जो लेंथ दिया होता है वो हम मैं इसके ऊपर मार्क करूँगी यह समने इस पर पेंसल से एक दिम लाइट ली कुछ मार्क कर लिया आप लोग देख सकते हो अब इस पर मैं स्केच पेंसल स्रेस कर दूँगी इस हमने आपको बोला साम एक ब्लेक स्केच पेंस लगेगी तो इससे से अब हम इसको कर देंगे जैसे यह स्केच पर इस तरह से कुछ मार्किंग बना लिया अब क्या करना है यह जो स्केच है इसके ऊपर हमें यह इस तरह से लग जाएगा यहां पर कुछ हमें डेकोरेशन के लिए यह जो पेंक पेपर है इस पर हम कुछ बनाएंगे अब हम इस पर बनाने वाले टेडी विया तो इसके लिए क्या कर आप इस पेपर सीट को इस तरह से एक हाफ में इसको आप लोग फोल्ड कर सकते हो यहां इसको मैंने इस तरह से हाफ में फोल्ड कर लिया आप देख सकते हैं यहां अब इसके ऊपर हम जो कर देंगे टेडी पिया यह सर्वी है मैंने एक क्यूट से टेटी पर जहाता कर लिया लेकर मैंचे कुछ खाली खाली लग रहा है समाएंगे यह एला फिक्सल के वोटाप पर मार्कोस इस पर पेंट कर दूंगी इसके चिस पर हम दो पिंक कलर कर देंगे इसके चोटी चोटी चुट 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 तंग अस पर यह मैं रड कलो करूंगी यह मुरे तो बहुत क्यूट टेटी पिया लग रहा है इसके जो टेटी पिया के जो है तो हम पेंगे पिंक करेंगे यह सो मैंने यह अपनी क्यूट क्यूट चुट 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 तेडी पिया को फिल भी कर दिया है ऐसा ही हमारे एक टेड़ी पिया हो चुट है हमें और और एक टेड़ी पिया बनाना है तो बना लेता है यह सो मैंने अभी दूसरा रावी कट कर लिया अभी इसको भी हम पहलो वाली के तरह इस पर भी हम कुछ जो फिल अप कर देंगे जो से एक ट्रक्टिव लगेगा पर दे यह हमें पॉर्ड करने अपड़ीगा देखने यह कितना क्यूल लगा रहा ना तो मैं सोच हो कि उसके ऊपर आना हम लोग एक सेलोटेप लगा देंगे जिससे कि यह लाइक स्टीकर टाइप इसका लूप लाए आएगा यह सो यह होने के वाद हम उसके उपर एक सेलोटेप लगा देंगे इससे फटा फट कर लेते हैं यह देखाता हमारी यह दोनों क्यूट क्यूट ट्रीप अप्रेडी हो चुका है यह अब हम इसके उपर सेलोटेप लगा देंगे हासा अब इसके उपर यह जो सेलोटेप लगा देंगे आपसे इसको बिलकुल अच्छी तरह से लोगों को लगाना पड़ता है अ यह किनियु आइड है असलाइप सेलोटेप लगाने का और जो फिर उसके उपर का जो बेंगे सब्सकाना वह लेक्स का लगता इसलिए अम लोग इसके उपर सेलोटेप लगाता है आप लोग एक देख लो बाद में आप लोग अपना अपना भी लगा सकते हो यह सब मैं इसके उपर सेलो टिप लगा लिया है अब जो लाइक सेलो टिप जो बाहर आती है उसको हम कट कर देंगे अब आप लोगों को लग रहो है कि ए सरलो टिप वग रहा है कैसे लग रहा है या अच्छा नहीं मुझे भी लाइक वैसे लगता है लाइक शूब लूख लोग और लगा देखु गर वो इतना अच्छा आथा इसका लुख लगता है यह एक रेडी मेट शॉप में से खरीदा हो वस्ती कर रहा है यह सबसे कटिंग होने का यह कर लेने हैं अब कर लोग यह देखिए हमारा यह ट्रेडी वह रड़ी हो चुग है यह शाइन भी कितना करें इसकी बद सेलोटीप लगाना है इसा लगता भी नहीं कि हम लोग इस सेलोटीप लगा यह कहीं से भी लुए आप हम यह दूसरे पिप्यू तरहां से लगाले में आप इसमें فरक देख सकते हो कितना फरक है किसमें इस पे अपसरिण गाले हो हूं ? अब हम लोग कि यह लूग है को इसके ढाल देंगे वो यह जैने है इसके नदर ग्लीटर राल दिखिया है अब इसका रही टॉप यहां पर हम स्टीकर लगा देंगे यह आगे से लगाएंगे और पीछे से भी लगाएंगे इसको उस तरह इसके है तो यह मैंने अब स्टीकर लगा लिया है क्यूट क्यूट अब यह हमने स्केल की लंथ बनाए थी वह अब हमें यहां पर इसे चिपकानी है यह समारी एक क्यूट डियाइवा स्केल अब रड़ी है आप देख सकता है कि इतनी क्यूट लिए इसकी टॉप पर यह टड़ी वियर्ज है इससाइड में लेंथ भी है और यह ग्लीटर मुझे ग्लीटर से खेलना बहुत अच्छ लगता है तो आप लोग कमेंट में बताना कि आप लोगों को यह स्केल कैसे लगी ओके टाटा बाई बाई लव यू और मौाँ